नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. पापांकुशा एकादशी महा स्पेशल एपिसोड उपाय राशि के अनुसार एक दिव्य प्रयोग, एक दिव्य शुभत्व, एक ऐसा विशेष पर्व, समस्त एकादशियों में सर्वश्रेष्ठ पापांकुशा एकादशी। यह एकादशी समस्त पापों का नाश करके विष्णुलोक का राह सहज करती। अगर इस एकादशी को आपने जी लिया तो निश्चित रूप से आपके लिए सब कुछ सुलभ हो जाएगा। आइए शुरुआत आज के ज्योतिष दिशा की करते हैं।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले आज का पंचांग। आश्विन शुक्ल एकादशी, पापांकुशा एकादशी। आज हर राशि वालों को एक विशेष उपाय दान स्वरूप बताएंगे। चंद्रमा मकर में सुबह आठ बज के सत्ताईस मिनट, इसके बाद कुंभ राशि में प्रवेश। नक्षत्र रहेगा धनिष्ठा, योग रहेगा शूल। तदनुसार दिनांक 6 अक्टूबर दिन गुरुवार। राहुकाल दोपहर डेढ़ से तीन, गुलिक काल सुबह नौ से साढ़े दस। राहुकाल नए और शुभ काम के लिए शास्त्रोक्त तो वर्जित है, लेकिन गुलिक काल कहता है कि आप कर लीजिए जो भी आप काम करना चाहें, सब काम आपके लिए शुभ हो जाता है। ठीक है, मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज का दिव्य भविष्य फल और पापांकुशा एकादशी का खास प्रयोग राशि अनुसार। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आज जो भी आपने कदम बढ़ाया है वह पूर्णता की तरफ बढ़ चुका है। व्यापार के लिए समय अनुकूल रहेगा, बिजनेस में रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आप जितना आगे बढ़ेंगे उतना ही आपके लिए सकारात्मक रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ में कुछ माइनस प्लस चलता रहेगा, लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में खान पान को ध्यान दें, पेट की दिक्कत रहेगी। आज ऐसे लोग जिनको कुछ गुप्त रोग हैं उनको आज कुछ समस्याओं का ज़्यादा सामना करना पड़ेगा। पापांकुशा एकादशी खास प्रयोग, साबुत हल्दी किसी मंदिर में दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है, चंचलता नहीं दिखानी है। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत बासठ, सिक्सटी टू। वृषभ राशि, सकारात्मक स्थिति रहेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में हर प्रकार की शुभता है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव हो सकता है, अचानक से मुश्किलें बढ़ सकती हैं।
सरकारी क्षेत्र को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। सपोर्ट करना होगा एक दूसरे को। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल पैदा करेगा। लव लाइफ में अचानक से दिक्कतें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन, आंख और सांस की दिक्कत हो सकती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि वृषभ है? ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत चौवन। मिथुन राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार है, व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा, प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज मिथुन राशि वालों को पापांकुशा एकादशी के दिन किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना और अरहर की दाल का दान शुभ होगा। क्या नहीं करना है? अपने राज बताने नहीं है। बादामी रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य। कर्क राशि, शिक्षा पूर्णता की तरफ है, पढ़ाई में कोई रुकावट नहीं, व्यापार अच्छा है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे, प्राइवेट सेक्टर में हर संभव शुभता रहेगी। सरकारी क्षेत्र आप पर आज भारी पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, अचानक से दिक्कतें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में खुद को थोड़ा संभालने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन हर प्रकार से शुभ है। पापांकुशा एकादशी का खास प्रयोग आपके लिए, कर्क वालों के लिए, आज अपने हाथों से तीन लोगों को जल पिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? झंझट मोल नहीं लेना है, झगड़ा नहीं करना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत इकसठ। 6 अक्टूबर पापांकुशा एकादशी, सिंह राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में हर प्रकार की शुभता है, व्यापार अच्छा चलेगा, अवसर बड़े मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए शुभता देगा। सरकारी क्षेत्र में अवसर अच्छे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर किसी तरह की दिक्कत में नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा। लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती हैं, अचानक से कुछ दिक्कतें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? पापांकुशा एकादशी के दिन अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगा दीजिएगा। क्या नहीं करना है? विवाद मोल नहीं लेना है। शुभ रंग ग्रे, भाग्य प्रतिशत छाछठ। कन्या राशि, पढ़ाई के लिए जैसा आपने सोचा है वैसा होगा। व्यापार बहुत अच्छा है, बिजनेस में अवसर अच्छे देगा, लाभ होता जाएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ शुभत्व दे रहा है। सरकारी क्षेत्र के मामले में आज का दिन आप पर मेहरबान है। गवर्नमेंट सेक्टर आपको अपने आप प्रमोशन दे सकता है। आज कहीं कुछ पैरवी करने की आवश्यकता नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट, बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? आज पापांकुशा एकादशी के दिन कन्या राशि वालों को किसी जरूरतमंद को मौसमी फल का दान करना है और काले तिल का दान कहीं गौशाला अगर है तो आज करके आइएगा ही। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। बसंती रंग शुभ है, ऑरेंज, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में सुधार है, व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए शुभता देगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट करेंगे, एक दूसरे को लाभ होगा। लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती है, लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। तुला राशि वालों को क्या प्रयोग करना चाहिए? आज पापांकुशा एकादशी के दिन तुला राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत बावन। वृश्चिक राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में हर तरह से सुधार है, व्यापार में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर अच्छा रहेगा, अवसर बड़े दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन होगा। गवर्नमेंट सेक्टर हर प्रकार से आपके अनुसार है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ आपके हिसाब से चलेगा, लाभ के अवसर बनते जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए?
आज का दिन आपके लिए गुड़ और सोंठ, इसका धुआं पूरे घर में दिखाइएगा और किसी जरूरतमंद को आज वस्त्र दान कर दीजिए। पापांकुशा एकादशी स्पेशल प्रयोग। क्या नहीं करना है? लंबी यात्रा नहीं करनी है। ऑरेंज कलर शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, पढ़ाई के लिए जैसा सोचा है होता जाएगा। व्यापार बहुत अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आपके अनुसार रहेगा। सरकारी क्षेत्र में शुभता बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर सकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? धनु राशि वालों को किसी जरूरतमंद को आज काले तिल या काले चने का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। गुलाबी रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, शिक्षा पूर्णता की तरफ है, पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार अच्छा है, अनुकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर देगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार आ सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर आपको मजबूत रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ हर प्रकार से शुभ है। स्वास्थ्य के मामले में मकर राशि वालों को आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि मकर है? आज किसी अजनबी को जिसको आप ना जानते हो, कुछ धन और कुछ अन्न, अन्न और धन का दान कर दीजिए। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत तिरपन, फिफ्टी थ्री। कुंभ राशि, पढ़ाई अच्छी चल रही है, शिक्षा में सुधार है, व्यापार बहुत अनुकूल है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर दे रहा है, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है, मुश्किलें आएंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा बहुत मुश्किल पैदा करेगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और कमर दर्द की शिकायत रहेगी। क्या प्रयोग करना चाहिए कुंभ वालों को? आज पापांकुशा एकादशी के दिन किसी भी मंदिर में जाकर केले का प्रसाद अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है? बड़ों से उलझना नहीं है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत साठ।
मीन राशि, शिक्षा की स्थिति सुधर रही है, व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में मुश्किलें आएंगी लेकिन उसको आप निपटा सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। हल्दी से अपने कंठ पर पांच बार टीका लगाकर अरहर की दाल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? इशारों में आज किसी को कुछ मत समझाइए, स्ट्रेट बोलिएगा आज। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत सिक्सटी फोर, चौसठ। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज का दिव्य भाग्याक्षर। मेष न अक्षर वृषभ मिथुन, या अक्षर कर्क पा सिंह, ल अक्षर कन्या ग तुला, ध अक्षर वृश्चिक द धनु, ह अक्षर मकर जा कुंभ, च अक्षर मकर, माफ कीजिएगा मीन का। आप स्क्रीन पर एक बार फिर से देखिए। आज की सक्सेस की दो चुटकी आटा पूरब दिशा के किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। 6 अक्टूबर को जिसका शुभ जन्मदिन है उसके लिए प्रयोग है, किसी तीन बुजुर्ग को दवा का दान करके तीन बच्चों को कच्चा दूध देना है। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, काला धागा पति पत्नी अपने सर से वार कर किसी पीपल के पौधे में बांध देना है। काम पूरा। तो भैया आज के लिए इतना ही। आज का अंक यही समाप्त होता है। आपने जाना कि पापांकुशा एकादशी के दिन किस प्रकार से आप प्रयोग करते हुए शुभता प्राप्त कर सकते हैं। यह एकादशी एक दिव्य एकादशी है, अपने आप में बड़ी मजबूत एकादशी है, शुभ एकादशी है, आपको निष्पाप करती है। तो इसे जरूर कर लीजिएगा, चाहे आपकी मेष हो, वृषभ हो या फिर मीन हो, कोई भी राशि हो, पांचों बारहों राशि वाले इस प्रयोग को कर लें। GHAZIABAD अभी मिलने के लिए आप हमारे पास आ सकते हैं, नंबर आपके सामने चल ही रहा है। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें और मुस्कुराते रहें, खिलखिलाते रहें। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।